ਜਦੋਂ ਦਾ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਕੱਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਹੈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਦਿਖੀ, ਲੇਕਿਨ ਅੰਪਾਇਰ ਦੀ ਗਲਤੀ ਦੇ ਕਰਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਆ ਉਹ ਹਾਰ ਗਈ ਹੈ। ਕ੍ਰਿਕ ਕਾਮੇਡੀ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਰਸਲਾਨ ਬਾਈ ਇਸ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਆਓ ਦੇਖੀਏ।
चलो यार जो भी हो, कम अज़ कम मैच हम हार गए, लेकिन फाइट तो कर ली ना। इसी चीज़ की कमी थी जो कि हम शुरू से चीख रहे थे कि यार हारना जीतना और बात होती है, हमको ऐसे थर्ड क्लास किस्म के फैंस नहीं है, मौसमी बटेरे नहीं है, लेकिन कम से कम फाइट तो नज़र आनी चाहिए और वो फाइट नज़र आई इस मैच के अंदर, स्पेशली फास्ट बॉलर्स जो थे उनकी तरफ से फाइट नजर आई।
ਹਾਂ ਹੂੰ
टू बी ऑनेस्ट एक लिहाज से अच्छा भी हुआ कि बस किस्सा ख़त्म हो गया, वरना भी हमने जो किल किल के आगे सारे मैचेस में जो तड़पते रहना था ना कि अब ये भी जीत जाए वो भी जीत जाए दूसरी टीम भी हार जाए फलाना भी हो जाए, कम अज़ कम वो टेंशन तो मुकी है। लेकिन फिर भी यार दिल दुखा है क्योंकि इस जगह से आके जो हारना है ना यार, ये थोड़ा सा वो अंपायर्स कॉल यार, अंपायर ऐसे मौके पर इस किस्म की बॉल ऐसे सामने बतख की तरह वो बैठा हुआ है और आपने वो आउट नहीं दिया।
ਵਿਚਾਲੇ ਸੀ, ਗਲਤ ਫੈਸਲਾ ਅੰਪਾਇਰ ਦਾ।
और उसके बाद खैर अंपायर्स कॉल के ऊपर तो हम कोई बात नहीं कर सकते।
ਹੂੰ
पिछली भी एक अंपायर्स कॉल हुई थी जो कि हमारी फेवर में जारी थी, उसके ऊपर बहुत से लोग जो हैं वो शुरू हो गए थे कि हमने किस तरह पैसे दे दिए एंड ऑल that, तो उसके ऊपर कह रहे थे कि बेईमानी हो रही है। अब इसके ऊपर कोई भी नहीं बोलेगा, लेकिन खैर जो भी हो, बेसिकली अंपायर अगर वैसे अगर क्रिकेट को लोग जो समझते हैं ना, जो सिचुएशन बनी हुई थी और उसके ऊपर आके इतनी क्लोज कॉल थी जो कि अंपायर्स के ऊपर ही चली गई थी, इसका मतलब है कि इतनी क्लोज थी, तो वो कम अज़ कम अंपायर को देना चाहिए था आउट। लेकिन खैर मेरी आदत नहीं है कि मैं अपने कोच की तरह साउंड करूं या बाकी भी जो लोग जिस किस्म की बातें कर रहे हैं, हमारे एक्सपर्ट्स वगैरह भी आके बातें कर रहे हैं, रोने धोने वाली कोई बात नहीं है, क्रिकेट है इसी तरह ही होती है, अब गेम का तो हिस्सा है ये सब चीज़ें। बट जो भी हो कम अज़ कम फाइट नजर आई। हमारा दोस्त नवाज जो है वो ऐसे मौक़ों पर हमेशा खुद ही सामने आ जाता है और आके क्या खूबसूरत बॉलिंग कराता है वो। इसको पता नहीं प्रेशर सिचुएशन में हम क्यों दे देते हैं ओवर, इतनी गंदी और थर्ड क्लास बॉल कराई, वो भी
ਇੰਡੀਅਨਸ ਵੀ ਗੱਲ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਬਾਈ ਦਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਲੱਗਦਾ ਉਦੋਂ ਕਿ ਇਹ ਬੈਟਰ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਬੋਲਰ ਹੈ। I don't know about that.
इतनी तेज़ और इतने आराम से चौका मारे उनके टेल एंडर ने। खैर रूफी बेचारा भी जो है उसने आके फिर कसम तोड़ी हुई थी, आते साथ ही छक्के खा रहे चौके खा रहे, 150 की गति से जिस तरह वो फेंक रहा था उसी गति से वापस ऊपर से भी गुजरी थी, लेकिन मासूम ने कैच तो पकड़ लिया था और ये दूसरा आउट भी उसका बनता था जो कि उसका मतलब नहीं सारे के सारे टूर्नामेंट के इसके जो गुनाह थे ना वो धुल जाने थे अगर वो हो जाता, बट बस किस्मत ही नहीं थी मासूम।
ਬਾਈ ਰਹਿੰਦਾ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਹੈ, ਅਗਰੈਸ਼ਨ।
दोस्तों गेम ओवर हुई है मैच अवेयरनेस की कमी की वजह से। हमने जो चार ओवर्स आखिरी नहीं खेले हैं वहाँ पर गेम ओवर हो चुकी थी हमारे। वहाँ पर भी नवाज साहब ने ही बड़ी बेहतरीन एक शॉट खेली थी, जब उनको पता भी है कि साथ टेल चल रही है, पीछे कोई भी नहीं है, मेरे बाद एक विकेट मजीद रह गई है और आपने इतनी खूबसूरत शॉट खेली है। चार ओवर पाँच ओवर इनफैक्ट पड़े हुए थे उस वक्त। तो हमारी मैच अवेयरनेस पता नहीं हम कब सीखेंगे। ये वो चीज़ें हैं जो कि आप बचपन में सीखते हैं, यहाँ पर आके तो आपको वो एक सिर्फ एग्जीक्यूट ही करनी होती है, लेकिन हमें वही समझ नहीं आ रही होती कि मैच अवेयरनेस नाम की क्या चीज़ है। खैर बड़े हद तक सेम मिस्टेक्स वो साउथ अफ्रीका ने भी की थी, उन्होंने भी इसी किस्म की विकेट्स ली, बहुत ही गलत टाइम के ऊपर गलत किस्म की शॉट्स खेल रहे थे, तीन रन दो रन पर ओवर चाहिए थे और मकरम ने जो शॉट खेली थी वो भी मैच अवेयरनेस की ही कमी थी। लेकिन फिर भी कम अज़ कम उन्होंने पचास ओवर्स तक तो लेके गए ना गेम, हमारे वाले तो खेल ही नहीं सके। तो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर आके इस किस्म की बकवासियत और इस किस्म की हरकतें अगर हमने करनी है तो बस अल्लाह ही हाफिज़ है हमारा। खैर नाराज़ तो हम सभी थे अपनी टीम से और फिर भी हम जैसे कुछ ढीठ लोग होते हैं जो कि कहानी अखियों से मुंह उधर था, लेकिन फिर भी इस आंख के ना इस वाले कॉर्नर से देख रहे थे कि स्कोर क्या चल रहा है भाई, कितने आउट हो गए हैं, कितने वो हैं, बिल्कुल ही वन साइडेड जा रहा था।
हाँ।
मासूम ने फाइट बैक तो की है और बस यही हमें चाहिए होता है कि कम से कम फाइट हो रही हो। आज के मैच के अंदर कम से कम कुछ चेंजेस वगैरह नजर आए, उनको समझ आ गई थी कि बाबर ने जो वो एंकर करनी है, उसके आसपास जो है सिर्फ वही जाएंगे जो जाके हिट करेंगे।
हाँ देखिए।
आउट हो रहे थे लेकिन फिर भी कम से कम इंटेंट नज़र आ रहा था, पॉजिटिव इंटेंट के साथ खेल रहे थे, वो अच्छी बात थी और उसी वजह से स्कोर हो गया। अदरवाइज इतना भी नहीं होना था। बीच में एक बहुत ही ज़बरदस्त पार्टनरशिप की सऊद शकील ने और शादाब ने, और शादाब ने जो सबसे बेहतरीन हरकत की वो ये की कि इंजर भी हो गया और फिर सब्स्टिट्यूट जो आया, खैर उसने भी आके गन दी किया, उसने बिल्कुल भी उसामा मीर ने कमी नहीं महसूस होने दी शादाब की। शादाब आके हमेशा फुल टॉसें करा रहा होता था, हमारा उसामा मीर भी फुल टॉसें फेंक रहा था। एंड में मेरे ख्याल में जो उसने टेल एंडर्स को भी फुल टॉसें कराई थी दो, तो कमी महसूस होनी नहीं थी, लेकिन फिर भी मेरे ख्याल में वो उससे थोड़ा बेहतर लेग स्पिनर है उसामा और शादाब बेहतर बैटर है उसामा से, तो हमारा वहाँ पर भी फ़ायदा हो गया था कि वो बैटिंग करके चला गया, इसको हमने बॉलिंग दे दी। खैर जो इनिंग्स खेली है मेरा ख्याल में सबसे बेहतरीन इनिंग्स थी वो सऊद शकील की थी, बहुत ही खूबसूरत क्लासी इनिंग्स खेली है। थोड़ा सा गलत टाइम के ऊपर आउट हो गया, लेकिन मेरे ख्याल में किसी पे अगर जूता पड़ा है तो हमारे दोस्त आकिब जावेद सर के ऊपर पड़ा है। एक तो हमारे जितने भी लेजेंड्स हैं, पता नहीं इनको लेजेंड एक तो किसने बना दिया, सिर्फ ये पहले पैदा हो गए थे, इनकी सिर्फ ये अचीवमेंट थी, तो इस वजह से वो सीनियर हो गए और उनको इज्जत देनी पड़ रही होती है। अदरवाइज़ कुछ भी इन्होंने अपनी भी लाइफ में जितना भी इनका करियर है कुछ भी नहीं किया इक्का दुक्का मैच के अलावा। तो लेजेंडरी आकिब साहब जो हैं वो इसके बारे में कॉमेंट कर रहे थे कि वो पाँच फुट छः इंच का है तो उसके छोटे छोटे हाथ हैं वटेवर, जैसे अपनी फिजिक वो देख लें, जितने वो फिट हैं, जितने वो अपने प्लेइंग टाइम में फिट थे वो भी हमें पता है कि बस वही जो जेनेटिक्स इनके होते हैं उनकी उसी तरह वो बन रहे होते हैं, अदरवाइज जिम शिम का इनको भी कख नहीं पता होगा। और जो ये फिटनेस करवा रहे होते थे उसको हारिस रऊफ की जिन्होंने ट्रेनिंग की थी उसको मेरे ख्याल में दिल में कोई पच्चीस पच्चीस एग वाइट्स खिला रहे होते थे, अंडे खिला रहे होते थे। उन्नीस सौ सत्तर की इनके पास न्यूट्रिशन की नॉलेज है, भाई तू दो स्कूप खिला दे प्रोटीन शेक है, लेकिन जी तू अंडे खा अंडे खा लस्सी और पता नहीं क्या थर्ड क्लास इनकी जो देसी पहलवानों वाला जो माइंड सेट होता है वो यूज़ कर रहे हैं यहाँ के, क्योंकि देसी घी खाओ तो ये खाओ वो खाओ, उस किस्म का इन्होंने जो अंडे खाते जो बस अंडे। अगला उल्टियाँ कर रहा है बॉलिंग में जो है उसकी पिच के ऊपर पूरी वो जो लाइन लगाते हैं ना क्रीज की लगी हुई होती है वो उसकी उल्टियों से बनी हुई है, लेकिन उसको सिर्फ जर्दियाँ ही खिला रहे हैं, अंडे ही खिला रहे हैं कि सफ़ेदियाँ खाता जा भाई तू। मॉडर्न टेक्निक्स कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं लेकिन इनको पता भी नहीं होना। खैर इनके उनके बारे में कॉमेंट्स आ रहे होते हैं कि जी वो कद में छोटे हैं और उनके हाथ बाजू बहुत कमज़ोर हैं और उसको पावर हिटर बनाया हुआ है। एक ही आपका बंदा है जो कि स्पिन को खेल सकता है मिडिल ऑर्डर में आके, और उसके बारे में भी इनकी इतनी इतनी है, इनकी इतनी से है कि उसके बारे में भी बात करेंगे। भी मेरे ख्याल में कोई सिलेक्शन इलेक्शन में और कोई बोर्ड शोर्ड के ऊपर भी ये आ रहे हैं, आई वोंट बी सरप्राइज्ड अगर इनको कोच बना दिया जाए। तो इस माइंडसेट वाले लोग जो हैं वो हमारे सारे डिक्टेट करेंगे। तो खैर इनको मेरे ख्याल में कोई पहलवान ले लेने चाहिए, गुजरांवाला के बड़े बेहतरीन पहलवान निकलते हैं, उनको रख लेना चाहिए टीम के अंदर, क्योंकि हमें तो सिर्फ बाजू जो है वो मोटे चाहिए और कद काठ जो है वो होना चाहिए, अदरवाइज तो हमें और कुछ चाहिए नहीं क्रिकेट के अंदर। खैर वर्ल्ड कप का ये पहला मैच था, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। अब तो मेरा ख्याल में अगले सारे मैचेस वैसे भी डेड रबर ही हो गए क्योंकि टॉप फोर टीम्स तो आपके पास आ गई हैं, अब तो बहुत ही कोई।
ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ I think ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸ਼ਾਇਦ 6ਵੇਂ ਕਿ 7ਵੇਂ 6ਵੇਂ ਨੰਬਰ।
में भी।
मुश्किल है क्योंकि और टीम आएगी। तो अब आज की डेट से लेके आगे जितने भी मैचेस होंगे, क्योंकि हमें चौदह पंद्रह मैचेस मजीद रहते हैं, वो सारे के सारे एक किस्म के डेड रबर ही हैं। तो इसका मतलब है कि वर्ल्ड कप ऑलमोस्ट ओवर हो चुका है और फिर भी एक भी ऐसा थ्रिलर नहीं आया था जैसा कि आज आया है।
हम्म।
सो ये थोड़ी सी अलार्मिंग चीज़ है क्योंकि 2019 का मुझे याद है वर्ल्ड कप के अंदर काफ़ी ज़बरदस्त किस्म के थ्रिलिंग किस्म के मैचेस हो रहे थे। अभी तो जितने भी मैचेस हुए हैं सब वन साइडेड ही हो रहे हैं। सो ये एक अजीब मज़ा किरकिरा कर गया इस वर्ल्ड कप का। खैर हमारे कोच वो जो है वो भी सारे जो है बहुत शक्लें वक्लें बना रहे थे। मोकल जो है वो सबसे ज़्यादा शक्लें बना रहे थे क्योंकि उसको पता था कि मैं तो साउथ अफ्रीकन हूँ, मुझे तो सबसे ज़्यादा गालियाँ पड़ेंगी। पता नहीं इसने भी क्या फास्ट बॉलर्स को हमारे सिखाया है अभी तक। रूफी को तो थोड़ा बहुत था, वो भी मुझे लगता है कि सब ड्रेन्ड हैं। उस दिन में वसीम अकरम साहब कह रहे थे या कौन कह रहा था, वही बेसिकली वही बात कर रहे थे कि ये श्रीलंका के अंदर को दो महीने खेलते हैं और श्रीलंका के अंदर मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि बहुत ही ज़्यादा ह्यूमिडिटी की वजह से बहुत ही मुश्किल कंडीशन होती है। मेरे ख्याल में सिर्फ श्रीलंकन ही उधर खेल सकते हैं, बाकी जो भी आते हैं वो स्ट्रगल ही करते हैं। तो आपने दो महीने उधर लगाए हैं तभी जो है उनका सारी एनर्जी निकली हुई है। फास्ट बॉलर्स के अंदर तो कुछ बचा ही नहीं है जो कि आके वो यहाँ पे निकाले। इसीलिए शैम्पू बॉय वसीम जो है उसने मेरे ख्याल में आज आके कुछ बेहतर बॉलिंग भी कराई क्योंकि उसमें कुछ फ्लेयर नज़र आ रहा था, उसमें जोर नज़र आ रहा था, पता चल रहा था कि यार कुछ ताज़ा टांगे हैं। वो उधर भी उसने ज़्यादा नहीं खेलते मैचेस वगैरह, तो इसीलिए उसके अंदर कुछ एनर्जी बची हुई थी, बाकी ये बिल्कुल ड्रेन्ड आउट है। खैर इंडिविजुअल रिकॉर्ड्स की बात करें तो शाहीन ने अच्छी बॉलिंग कराई थी और शाहीन खैर मेरे ख्याल पहले ओवर में आज उसने फिर कुछ चार चौके खाए। डिकॉक जो है वो मारने के मूड में था, उसने भी जो आउट दिया अपने आप में, तो कहूँगा उसके अंदर अच्छी कप्तानी थी, लेकिन बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई वो एक ही फील्डर बाहर खड़ा हुआ था और उसी को कैच दिया उसने, तो हम ये भी तो कह सकते हैं भाई उसके हिसाब से ही उसी प्लान से बॉलिंग हो रही थी कि उसी फील्डर को ये देगा। बट खैर वो भी जिस फॉर्म में था उसको आउट कर दिया था, इंपॉर्टेंट विकेट्स भी नहीं। लेकिन एक तो ये तबरेज़ शमसी जो है ना वो आया था इस गेम के अंदर और बस मुझे पता चल गया था कि लो भाई अब इसी को ही हमने मैन ऑफ द मैच देना है और उसी को ही मैन ऑफ द मैच दिया। एंड में भी वही खड़ा हुआ था और उसने आके हमारी इतनी जो क्रूशल किस्म की विकेट्स हैं वो भी लेके गया। दूसरी तरफ इंडिविजुअल अगर परफॉर्मेंस किसी की बात करें तो babar azam ने भी अच्छी फिफ्टी मार दी थी, लेकिन फिर उसके बाद फ़ौरन आउट हो गया और अब तो बस ये इंडिविजुअल उसको भी चल सकते हैं। शाहीन जो है मेरे ख्याल में लीडिंग विकेट टेकर्स हैं, रवि शास्त्री साहब के मुंह के ऊपर भी जूता पड़ रहा है कम अज़ कम उसकी वजह से। खैर जिस तरह की परफॉर्मेंस शाहीन दे रहा था वाकई एवरेज तो थी, लेकिन फिर भी इस किस्म की कोई बातें करने वाली नहीं थी जिस तरह की वो कर रहे थे, जैसे अपने ज़माने में कोई बड़े बेहतरीन बॉलर रह चुके हैं वो। बस किस्मत हमारी नहीं थी दोस्तों, डायरेक्ट हिट भी कोई हमें तीन दफ़ा आउट थे और तीन दफ़ा नहीं लगी। डायरेक्ट हिट सिर्फ एक ही बंदे की लगी और वो लगी शादाब की, जिसकी वजह से वो अपना कंधा लेके बाहर चला गया। तो शायद वो अगर फील्ड में होता तो हमें फ़ायदा हो जाता, लेकिन खैर क्या कर सकते हैं अब तो बस ये हो जाता वो हो जाता।
मे बी
वो जो अंपायर्स कॉल एक निकल गई थी ना यार, अंपायर तुमने अच्छा नहीं किया दोस्त, वो कम अज़ कम आउट देना चाहिए था। ऐसी सिचुएशन के ऊपर जब ऐसा माहौल बना हुआ होता है, आप कैसे इस तरह के जो इतने क्लोज कॉल्स होती हैं उनको नॉट आउट देते थे। खैर पुल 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 हमारे बैटर्स जो हैं एक दफ़ा फिर से पुल पुल ही करते रहे। इसके अंदर भी हमें तीन आउट हुए हैं पुल करते हुए, और हमारे पॉलिटिशियंस और हमारे बैटर बस इनको पुल ही बनाने का शौक है, ना शर्म आ रही है ना बैटिंग आ रही है, मारने पुल ही हैं और सीधा सीधा आउट हो जाना है।
बोले।
तो आज फिर हमारे तीन बैटर्स आउट हुए, उन्होंने भी शॉर्ट बॉलिंग कराई और हम उनके ट्रैप में पूरी तरह से फंसे। खैर इंडियन मासूम जो है वो आज भी चेयर कर रहे थे। ये और बात है कि एंड में आके मैं देखा कि ज़्यादा शोर जो है वो साउथ अफ्रीका के लिए हो रहा था, लेकिन फिर भी कम अज़ कम चेयर वगैरह कर रहे थे, उनको भी मौका मिले तो वो देते हैं, पाकिस्तानी को सपोर्ट करते तो हैं। पिछले मैच में भी कर रहे थे लेकिन हमने मौका ही नहीं दिया उनको। एक दफ़ा फिर से एक और मैच हुआ है जिसके अंदर सेम कलर की किट्स थी। तो ज़बरदस्त आईसीसी, आप लोगों से हमें बिल्कुल यही उम्मीद थी कि आप लोग जो है सारी की सारी टीमें ग्रीन कर दें या ब्लू कर दें ग्रीन कर दें, क्योंकि आज भी बेहतरीन एक ही कलर की दो टीमें खेल रही थी। लेकिन बात वही आ रही थी कि सबसे अलार्मिंग चीज़ ये है कि हमने मेरे ख्याल में पाँच मैचेस खेले हैं जिसमें सिर्फ एक मैच है जिसके अंदर हमने पूरे पचास ओवर्स खेले हैं और वो था अफगानिस्तान वाला।
ਕੁਛ ਦੇਖਿਆ। ਹੂੰ
उसके अलावा हमने पचास ओवर सर्वाइव ही नहीं किए। This is very alarming. और ये वही बात होती है कि हम टी ट्वेंटी का माइंडसेट लेके टी ट्वेंटी के प्लेयर्स लेके गए हैं। टी ट्वेंटी की अच्छी टीम है ये जो बनी भी है, यही प्लेयर्स होने चाहिए। लेकिन आधे ज़्यादा हमारी आवाम जो है वो भी पी एस एल देख के उनको क्रिकेट की समझ आई है तो वो तो टी ट्वेंटी होता है, इसलिए उनके लिए सुपरस्टार्स भी हैं। और पचास ओवर सर्वाइव करना हमारे लिए मुश्किल हुआ था इस पूरे सीरीज़ में। छः मैचेस हो गए हैं मेरे ख्याल में, जिनमें से हम एक में सिर्फ पचास ओवर्स खेले। कम से कम प्लस पॉइंट ये है कि साउथ अफ्रीका जैसी टीम को हमने चार सौ नहीं मारने दिए। शुक्र है कि पहले बैटिंग उनको नहीं दी थी, लेकिन उसके बाद भी किल किल के वो जो हैं ढाई सौ उन्होंने दो सौ सत्तर रन बनाए हैं, तो कम अज़ कम उनको भी लग तो पता गया, कहीं ना कहीं तो दिखा दिया हमने कि चलो कोई बॉलिंग अटैक तो है, वरना तो इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर वो ज़्यादा अलार्मिंग था कि यार मतलब कोई फाइट ही नहीं हो रही, कोई बॉलिंग की तरफ से कुछ हुआ ही नहीं है सारे मैचेस के अंदर। आज कम अज़ कम वो नज़र आ गया हमें। कप्तानी में भी थोड़े चेंजेस हो रहे थे, स्पिनर से जिस तरह की बॉलिंग करा दी, कुछ पता लग रहा था कि हमारे जो कोच साहब हैं उनको कुछ शर्म आ गई है, उन्होंने बैठ के कुछ दिमाग लगाया कि अब इसके अंदर हम ये ट्राई करेंगे या वो ट्राई करेंगे, कुछ नई नई चीज़ें नज़र आ रही थी। सऊद शकील नीचे आया था। वैसे I strongly believe कि सऊद शकील जो है वो रिजवान से भी पहले आना चाहिए। वो जिस किस्म का बैटर है उसको वैसे भी सीनियर प्लेयर्स के साथ खेलना चाहिए, उसको बाबर के साथ खेलना चाहिए, और अगर बाबर आउट हो रहा था तो फिर रिजवान के साथ खेलना चाहिए। उसको इतना नीचे भेज के टेल के साथ आ, मेरा नहीं ख्याल उसको, मतलब अगर आपका यंग प्लेयर है उसके अंदर इतनी पोटेंशियल भी है तो मेरा नहीं ख्याल कि उसको इस तरह हमें ज़ाया करना चाहिए। आज के मैच में मुझे फिर भी समझ आ रही है कि उस वक्त उनको पता था कि अब बाबर के साथ किसी ऐसे बंदे को भेजना, इफ्तिखार को भेजा था कि वो स्ट्राइक जो है वो मतलब चौके छक्के भी मार सके साथ साथ, और बाबर का मेरे ख्याल में रोल एंकर रोल का था।
ਹੂੰ
बट स्टिल वैसे अगर ओवरऑल देखा जाए तो मेरा ख्याल में वो बहुत नीचे आ रहा है, रिजवान को नीचे करके इसको ऊपर करना चाहिए। उसी से याद है कि रिजवान मासूम के फड्डे भी हो रहे थे उनके लंबू के साथ, और पहले तो रिजवान ने फिर भी कोई रिएक्ट चेक कर लिया था, उसके बाद उसने भी फिर उसको प्यार श्यार दिया, हगियाँ दी, चुम्मी चाटी करके उन्होंने उनको भी।
ਸੋ ਗਾਇਜ਼, ਇਹ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ, ਪਰ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਈ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਵਰ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਆਸੇ-ਪਾਸੇ ਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀਗਾ ਉਹ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅੰਪਾਇਰ ਦੀ ਵਾਕਈ ਇੱਥੇ ਗਲਤੀ ਹੈ। ਬੜਾ ਹੀ ਕਲੋਜ਼ ਸ਼ਾਟ ਸੀਗਾ ਯਾਰ, ਮਤਲਬ ਸਭ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਐਂਡ ਅੰਪਾਇਰ ਦੀ ਉਸ ਗਲਤੀ ਦੇ ਕਰਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਹਾਰ ਗਏ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੀ ਕਾਬਲੇ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਧੀਆ ਖੇਡੀ ਹੈ ਇਸ ਵਾਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵੈਲ ਪਲੇਡ, ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਆਪਣੀ ਹਿੰਮਤ ਲਗਾਈ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਤਲਬ ਗੇਮਾਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਹੰਡਰਡ ਪਰਸੈਂਟ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਲੀ ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹੰਡਰਡ ਤਾਂ ਛੱਡੋ, ਇਹ ਦੋ ਸੌ ਪਰਸੈਂਟ ਆਪਣਾ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀ ਐਂਡ ਪਲੇਅਰਸ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਹਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬਈ ਹੈ ਹਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਤਲਬ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੁਝ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੁਝ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਨਾ ਹੋਣ ਤੇ ਹੋਣ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਗਾਇਜ਼ ਇਹ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ। ਅਰਸਲਾਨ ਬਾਈ ਨੇ ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਐਨਾਲਾਈਸਿਸ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੋ ਕਾਲਡ ਲੀਜੈਂਡ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਆ ਕੇ ਨਵੇਂ ਪਲੇਅਰਸ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਸੋ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਕਿ ਟੀ ਟਵੰਟੀ ਦੀ ਇਹ ਟੀਮ ਹੈ, ਵਾਕਈ ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਟੀ ਟਵੰਟੀ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਹ ਓਵਰਸ ਦੇ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮਤਲਬ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਲਾਈਕ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਵੀ, ਇੰਡੀਅਨ ਟੀਮ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜਾ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਮਤਲਬ ਆਪਣਾ ਜੋ ਹੋਮ ਕ੍ਰਿਕਟ ਹੈ, ਜੋ ਟੀ ਟਵੰਟੀ ਹੈ, ਉਹੀ ਚੰਗਾ ਖੇਡ ਸਕਦੇ ਆ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਆਈ ਪੀ ਐਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਹਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਵਧੀਆ ਖੇਡੂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰੋਗੇ, ਜਦੋਂ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਖੇਡੂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕਰੋਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਇਕਲੌਤੀ ਫੀਲਡ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਬੜੀ ਕੀਤੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀਰੋ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਫਿਲਮ ਦਾ ਹੀਰੋ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਆ, ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬੇਬਲੀ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਊਗਾ ਵੀ ਕੁਝ ਕੁ ਪਰਸੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਿਸੇ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਦੇ ਕਰਕੇ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬਈ ਐਂ ਆ ਕਿ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਤੇ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਠਾਠ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਸੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ, ਲੇਕਿਨ Well Played Pakistan। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।